हरे कृष्णा, आज मैं आपके लिए gond ki chakki की रेसिपी लेकर आई हूँ। त्योहारों पर जब हमें मिठाई बनानी ही है तो क्यों ना कुछ हेल्दी और टेस्टी बनाया जाए जो सबके लिए फ़ायदेमंद हो और ताकतवर भी हो। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने आधा कप देसी घी लिया है। इस मिठाई को आप देसी घी में ही बनाएंगे तो ज़्यादा बेहतर है। और आधा कप में हम इसमें ये कढ़ाई में डाल देंगे। थोड़ा सा घी हमने बचा लिया है जिसे हम बाद में यूज़ करेंगे। और जैसे ही घी यहाँ पर अच्छे से गर्म हो गया है, हम इसमें यहाँ पर Gond डालेंगे। यहाँ मैंने वन थर्ड कप Gond ली है और इसे हम दो बैचेस में फ्राई करेंगे, यानी थोड़ी थोड़ी आपको फ्राई करनी है। जैसे ही आप Gond घी में डालेंगे इसको तुरंत ही इस तरीके से चला लें, वरना ये आपस में चिपक जाती हैं। और अगर चिपक भी जाए तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप इसको लगातार चलाते रहेंगे तो ये अपने आप ही अलग अलग हो जाती हैं। और ये देखिए, जब ये अच्छे से फूल गई है बिल्कुल बढ़िया से पॉपकॉर्न की तरह, तो अब हम इसे यहाँ पर इस परात में निकाल लेंगे और बाकी की बची हुई Gond हम बिल्कुल इसी तरीके से फ्राई कर लेंगे। Gond की तासीर हल्की गर्म होती है, लेकिन ये जच्चा के लिए बहुत अच्छी होती है और वैसे भी बहुत ताकतवर होती है। और ये देखिए, यहाँ पर दोनों बैचेस की Gond हमने अच्छे से फ्राई कर ली है और इसे अलग निकाल लेंगे। और अब इसी बचे हुए घी में मैं एक कप गेहूं का आटा डाल दूंगी। सभी चीज़ों का मेज़रमेंट ग्राम्स में भी और कप के हिसाब से भी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, आप वहां चेक कर सकते हैं। इसे हम अच्छे से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। और जैसे मैंने यहाँ पर सभी चीज़ें मेजरिंग कप से नापी हैं, आप चाहें तो कोई भी घर की कटोरी या कप भी ले सकते हैं नाप के लिए। यहाँ पर मुझे थोड़ा सा घी कम लग रहा है तो मैं इसमें यहाँ पर बचा हुआ घी और डाल दूंगी और लो फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते हुए भून लेंगे। और यहाँ पर जब ये Gond पूरी तरह ठंडी हो गई है तो हम इस तरीके से इसे क्रश करके देखेंगे। ये देखिए, इजीली क्रश हो रही है, तो समझ लीजिए कि Gond हमारी अच्छे से फ्राई हुई है। और अब गिलास के पीछे वाली साइड से हम इसे हल्का हल्का इस तरीके से मैश कर देंगे। बहुत ज़्यादा हमें इसको पीसना नहीं है, इसका जो हल्का सा टेक्सचर आता है चक्की में वो बहुत बढ़िया लगता है। और ये देखिए, तकरीबन 10 से 12 मिनट हो चुके हैं, आटा हमारा अच्छे से भुन गया है, बढ़िया सा इसमें गोल्डन कलर आ गया है। तो मैं इसमें 100 ग्राम Mawa डाल दूंगी। कप से नापेंगे तो तकरीबन आधा कप Mawa है। और इसको इस तरीके से लगातार चलाते हुए आटे के साथ ही भून लेंगे। मावे में भी अपना काफ़ी फैट होता है तो इसलिए हमें इसे ज़्यादा घी डालने की ज़रूरत नहीं है। वैसे जो राजस्थानी चक्की होती है उसमें घी की क्वांटिटी बहुत ज़्यादा होती है, क्योंकि राजस्थान में घी काफ़ी यूज़ किया जाता है, लेकिन हमने यहाँ पर घी इतना नहीं डाला है। अगर आपको पसंद हो या आप डालना चाहें तो यहाँ पर आप एक चौथाई कप घी और डाल सकते हैं। और ये देखिए, Mawa भी हमारा यहाँ पर अच्छे से भुन गया है। तो हम इसमें एक कप Desiccated Coconut यानी कि नारियल का बुरादा डाल देंगे। आप चाहें तो सूखा जो नारियल होता है, गरी होती है, उसको भी कद्दूकस करके डाल सकते हैं। अब इसको भी अच्छे से लगातार चलाते हुए भून लेंगे। सूखा नारियल डालने के बाद हमने इसे तीन से चार मिनट और भून लिया है और बस ये अच्छे से भुन गया है। तो बस गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और इसे गैस से नीचे उतार लेंगे। अब इसके लिए शुगर सिरप यानी कि चाशनी तैयार कर देंगे। गैस पर एक फ्राई पैन रख देंगे। ये Agaro granite non stick pan है।
आप इसे इंडक्शन और गैस दोनों पर ही यूज़ कर सकते हैं। इसमें हम 1 कप देसी खांड डाल देंगे और इसके साथ ही इसमें पौना कप पानी डाल देंगे, यानी कि 3/4 कप, और आधी छोटी चम्मच इलायची का पाउडर डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स करके और इसे उबाल लेंगे। और आपको इसे तब तक उबालना है जब तक इसमें एक तार ना बनने लग जाए। और ये देखिए तकरीबन 4 से 5 मिनट लगे हैं और ये देखिए जो चाशनी हमारी गाढ़ी हो गई है। मैं इसे अगर इस तरीके से इसे चेक करती हूँ तो इसमें एक तार बन रही है, तो बस समझ लीजिए कि ये तैयार है। गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब इस चाशनी यानी कि जो शुगर सिरप हमने तैयार किया है इसे हम ये आटे वाले मिक्सचर में डाल देंगे और इसके साथ ही हम इसमें ये गोंद भी डाल देंगे फ्राई की हुई और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। यहाँ पर हम कोई भी ड्राई फ्रूट का यूज़ नहीं कर रहे हैं, अगर आप चाहें तो यहाँ पर ड्राई फ्रूट भी डाल सकते हैं। और गोंद की चक्की को आप तुरंत ही सेट कर दें, यानी ट्रे में ट्रांसफ़र कर देंगे तो ये जल्दी और अच्छे से सेट हो जाएगी। लेकिन ये मेरा मिक्सचर जो है थोड़ा ठंडा हो गया है तो ये हल्का सा ड्राई लग रहा है, तो मैं इसमें यहाँ पर 2 से 3 चम्मच देसी घी डाल दूँगी। अगर आप देसी घी नहीं डालना चाहते तो आप यहाँ पर पानी को उबाल करके 2 से 3 चम्मच डाल दीजिए, तो भी इसमें बढ़िया सा मॉइस्चर आ जाता है और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब ये तैयार है। मैंने यहाँ पर ये Oddy Ecobake baking and cooking paper ले लिया है। Oddy Ecobake के जितने भी प्रोडक्ट्स हैं इसमें किसी भी तरह के हार्मफुल केमिकल्स नहीं हैं और ये इको फ्रेंडली हैं, जिसे मैं यहाँ पर इस टिफ़िन में लगा दूंगी। आप घर की किसी भी ट्रे में या फिर किसी भी प्लेट में इसको सेट कर सकते हैं और सारा मिक्सचर हम इसमें ट्रांसफ़र कर देंगे और ऊपर से हम कटोरी से इसे अच्छे से प्रेस करके पूरा सेट कर देंगे और इवन कर देंगे। इसके ऊपर मैंने थोड़े से तरबूज के बीज यानी कि मेलन सीड्स डाल दिए हैं। इसे garnish करना बिल्कुल ऑप्शनल है, आप चाहें तो इसे सिंपल भी सर्व कर सकते हैं। और इसे 15 मिनट के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए रूम टेम्परेचर पर ताकि ये अच्छे से सेट हो जाएगी। और ये देखिए gond giri ki chakki बहुत अच्छे से सेट हो गई है। ये पेपर की मदद से इसे निकालना भी बहुत आसान रहता है। अगर आपके पास ये पेपर ना हो तो आप प्लेट या ट्रे को ग्रीस कर लें पहले घी से, उसके बाद इसमें चक्की को सेट करें। और लीजिए हमारी राजस्थान की प्रसिद्ध gond giri ki chakki बनकर के तैयार है। बहुत ही टेस्टी है, हेल्दी है, बच्चे बड़े सभी इसे खा सकते हैं और ये बहुत ताकतवर होती है। और आप इसे 15 दिन तक फ्रिज में स्टोर करके भी रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगी। तो I hope कि आज की रेसिपी आपको पसंद आई होगी और अगर आपको हमारी रेसिपीज़ पसंद आती हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना। और साथ में जो घंटी का बटन है उसे भी ज़रूर दबा दें, उसमें ऑल प्रेस कर दें, उससे हमारे आने वाले हर नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। अब मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye, take care and thanks for watching.